नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे PM cares for children. ये scheme लॉन्च करी गई है 29 मई 2021 को। इस scheme के बारे में आप लोगों को थोड़ा बहुत डिटेल दे दूं तो ये पीआईबी जो कि ऑफिशियल प्रेस है इंडियन गवर्नमेंट की, जो मैं आप लोगों को यहाँ पे पूरी डिटेल दे रहा हूँ। यहाँ पे एक एक डिटेल दी गई है किस तरह से बच्चों को आ, पैसे मिलेंगे, किस तरह से वो रजिस्ट्रेशन वगैरह कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन की भी प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आप लोग इस योजना के बारे में जानिए कि योजना किसके लिए है और उसमें कितना लाभ मिल सकता है। सबसे पहले तो ये योजना उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने भी अपने माता पिता को इस कोविड 19 में खोया है, या फिर कह लीजिए जो 18 साल के नीचे के बच्चे हैं या फिर बच्चियां हैं, वो इसके थ्रू रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और 10 लाख रुपए तक का लाभ ले सकते हैं। उनको हायर एजुकेशन में भी फायदा मिलेगा। आइए देखते हैं कि क्या-क्या यहाँ पे मिलता है। हेल्थ इमरजेंसी के लिए भी यहाँ पे बेनिफिट है। तो ये वीडियो आप लोगों को शेयर करना है क्योंकि देखिए कई सारे ऐसे बच्चे होंगे जो अपने चाचा पे या फिर आ, किसी ग्रैंड पेरेंट्स पे डिपेंड हो जाएंगे। तो होगा क्या कि वो उनका उस तरह से ख्याल ना रख पाएँ या फिर फाइनेंशियली उतना वो मजबूत ना हो। कई बार स्कीम्स तो आती हैं लेकिन लोगों तक पहुंचती नहीं क्योंकि इनका उतना प्रचार नहीं किया जाता है। ठीक है, तो आप लोग उन तक पहुंचाइएगा इस वीडियो को और रजिस्ट्रेशन वगैरह भी करवाइएगा। मैं आप लोगों को सारी डिटेल यहाँ पे दे दूंगा कैसे कैसे रजिस्ट्रेशन कराना है। ध्यान रखिए कि आप लोग ये वीडियो उन लोगों तक जरूर पहुंचाइए या फिर अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे जरूर शेयर कीजिए, खास करके अगर आप लोगों का ग्रुप बड़ा है, जिससे कि लोगों तक पहुंच जाए जिनके भी अट्ठारह साल से नीचे के बच्चे हैं और जिन्होंने भी अपने माँ बाप को यानी कि पूरी तरीके से अनाथ हो चुके हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, यानी कोरोना वायरस की वजह से। तो चलिए आइए बढ़ते हैं scheme की तरफ। तो scheme की तरफ सबसे पहले अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे तो fix deposit in the name of the child, यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन होने के बाद ही गवर्नमेंट फिक्स डिपॉजिट करवा देगी जो कि 10 लाख रुपए तक का होगा और ये आपको 18 साल से मिलना स्टार्ट होगा अगले 5 सालों तक। यानी कि अगर आप 23 साल तक हैं तो आपको फाइनेंशियल मंथली सपोर्ट मिलता रहेगा यहाँ पे अगले 5 सालों तक। यानी कि अगर आप लोग इसको देखते हैं तो ऑलमोस्ट सोलह हजार छह सौ छाछठ रुपए यानी कि छह सौ सड़सठ रुपए तक का अमाउंट आप लोगों को फाइनेंशियली सपोर्ट पे मिलेगा। और जब आप 23 साल के हो जाएंगे तो आप लोगों को एक लमसम अमाउंट प्रोवाइड करा दिया जाएगा। दूसरा कि आप लोग अगर एजुकेशन ले रहे हैं, अगर आप बच्चा एजुकेशन ले रहा है, अभी स्कूल एजुकेशन ले रहा है और 10 साल के नीचे है, तो क्या होगा कि कोई भी केवी कॉलेज यानी कि केंद्रीय विद्यालय या फिर आप लोग कह सकते हैं इसे सैनिक कॉलेज, तो वहां पे उसका एडमिशन कराया जाएगा। अगर वो प्राइवेट में है तो उसको डे स्कॉलर में उसका एडमिशन होगा। तीसरा कि अगर वो 11 से 18 साल के ऊपर है, ठीक है, 11 से 18 साल के बीच में है, तो यहाँ पे उसका नवोदय विद्यालय में या फिर Central Government का कोई स्कूल हो, यानी कि सरकारी स्कूल में जहाँ पे एक Central Government का हस्तक्षेप हो वहां पे डाला जाएगा, जैसे कि नवोदय विद्यालय हो गया, सैनिक स्कूल हो गया, तो इस तरह की जगहों पे उसके एडमिशन कराए जाएंगे और आगे की जब तक उसकी ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन नहीं हो जाते तब तक वो पढ़ाई वहां पे कराई जाएगी।
प्लस अगर कोई बच्चा प्राइवेट स्कूल वगैरह में है तो प्राइवेट स्कूल वगैरह में भी उसकी फीस वगैरह का देखभाल जो है वो गवर्नमेंट ही करेगी, पर उसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं दी गई है। लेकिन हाँ, अगर प्राइवेट कॉलेज में है तो जो भी आरटीई नॉर्म्स के अकॉर्डिंग फीस बनता है वो उस फीस को भी चुकाएगी गवर्नमेंट, और ये सारा कुछ Central Government के ऊपर होगा। और अगर आप गार्जियन हैं या फिर ग्रैंड पेरेंट्स हैं या फिर कोई भी एक्सटेंडेड फैमिली, चाची, you know मामी वगैरह के डिपेंडेंट हैं, तो उनको यहाँ पे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। उनको केवल और केवल यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराना है बच्चे के नाम पे और सारी डिटेल देनी है, और जो भी फीस वगैरह बनती है या फिर किसी भी तरह के वो सब उनको दिया जाएगा। सभी को लाभ मिलेगा, बशर्ते कि वो अनाथ हो चुके हो पूरे, उनके माँ बाप दोनों ना हो, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों के लिए हायर एजुकेशन के लिए भी सपोर्ट मिलेगा। हायर एजुकेशन के लिए अगर आप लोग लोन लेते हैं तो लोन का जो इंटरेस्ट रेट होगा ना वो गवर्नमेंट चुकाएगी और ये पीएम केयर फंड से जाएगा। जो भी स्कॉलरशिप मिलती है उसमें गवर्नमेंट का कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा और जो भी फीसेस बनती हैं वो फीस आप लोग चुकाएंगे अपने ऊपर से, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि आप लोगों को फीस चुकानी पड़ेगी। अगर आप लोग लोन लेते हैं तो लोन का जो एजुकेशन लोन का जो अमाउंट होगा वो आपको चुकाना पड़ेगा, जो इंटरेस्ट रेट होगा वो गवर्नमेंट चुकाएगी। यानी कि आप लोगों को 10 लाख की पढ़ाई करनी है तो 10 लाख आप लोग ले सकते हैं लोन बैंकों से, और जो भी ब्याज बनता है वो पीएम केयर फंड से पे करा जाएगा। तो ये है डिटेल। बाकी हेल्थ इंश्योरेंस जो आयुष्मान भारत योजना है उसमें से 5 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कराया जाएगा। किसी भी तरह की हेल्थ इमरजेंसी पड़ती है तो 5 लाख रुपए तक का 18 साल तक ये इंश्योरेंस फ्री रहेगा, यानी कि इसका जो भी प्रीमियम पे करेगी गवर्नमेंट 18 साल तक होगा, यानी कि वैलिड जो होगा वो 5 लाख तक का 18 साल तक आप लोगों को मिलेगा, यानी कि 23 साल तक ये हेल्थ इंश्योरेंस आपको नहीं मिलने वाला है। तो चलिए चलते हैं एप्लीकेशन पार्ट पे कि एप्लीकेशन किस तरह से आप लोगों को डालना है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको चाइल्ड रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे आप चाइल्ड रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बच्चा कितनी भी एज का हो, 18 साल से नीचे का होना चाहिए। सिंपली यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, ठीक है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कैप्चा डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ और इसमें सिंपली आप लोग कैलकुलेशन करके 16 कर दीजिए, सेंड ओटीपी नंबर पे वो आपके मैसेज आएगा और यहाँ से आप लोग अपनी ओटीपी को भर सकते हो। तो जी ये ओटीपी भी आ गया एंड 112135। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों को सारी डिटेल भरनी पड़ेगी। चाइल्ड के इन्फॉर्मेशन, नेम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, एज क्या है, जेंडर क्या है, आधार अगर है तो आधार, या फिर अगर नहीं है तो उसकी इनरोलमेंट आईडी आप भर सकते हैं। अगर बच्चा 5 साल के नीचे है तो फिर आप लोग यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल करके देखिए यहाँ पे स्टार नहीं बना हुआ है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है भरना, ठीक है। जहाँ जहाँ भी स्टार बना हुआ है वो आप लोग भर सकते हैं। अगर 5 साल के ऊपर है तो आप लोग आधार कार्ड बनवा लीजिएगा, उसका एनरोलमेंट आईडी यहाँ पे डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर आप लोग डालिएगा।
यहाँ पे आप लोग फोटो डालिएगा बच्चे की और लेवल ऑफ एजुकेशन किस लेवल में है, केजी में है, 2 3 4 5 ग्रेजुएशन कर रहा है, चाइल्ड डिसेबिलिटी अगर है तो यस या फिर नो पे क्लिक कीजिएगा। देखिए मेरे पास कोई बच्चा है नहीं जो इस तरह की दुविधा से गुजर रहा हो, तो मैं इसलिए आपको पूरी डिटेल नहीं दिखा सकता, लेकिन आप लोगों को हाँ पूरा चीज़ बता सकता हूँ कि एक्चुअल में क्या हो रहा है। मदर टंग आप लोग देख सकते हो, यानी कि मातृभाषा आपकी क्या है, हिंदी है, बंगाली है, पंजाबी है, उड़ीसा है, जो भी आप जहाँ से भी बिलोंग करते हैं यहाँ पे आप सिंपली उसको क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। बैंक नेम आपको यहाँ पे बैंक का नाम डालना पड़ेगा, आईएफएससी बैंक अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा, जो भी बच्चे के नाम पे है, ठीक है। नहीं है तो खुलवा लीजिए, अपने साथ अटैच करवा के माइनर अकाउंट खुलवा लीजिए, जीरो बैलेंस अकाउंट खुलवा लीजिए। यहाँ पे आपको वो सारी डिटेल डालनी पड़ेगी। लिविंग विथ रिलेटिव्स, यहाँ पे आप अपना रिलेशन डाल सकते हैं कि आप क्या हैं, अंकल हैं, आंट हैं, ग्रैंड पेरेंट हैं, सिबलिंग है या फिर कोई और है। You know कई बार क्या होता है कि आ, कोई नहीं होता उनके खानदान में, हम आ, बच्चे को गोद लिए होते हैं या फिर हमारे पास बच्चा रह रहा होता है, तो आप लोग अदर्स में जा करके डाल सकते हो। आप अपना नाम लिख सकते हो कि क्या नाम है आपका, जो भी जिसके अंडर में गार्जियन हो, या फिर मुखिया का नाम, आप घर के मुखिया का नाम डाल सकते हो। यहाँ पे स्टेट डालिएगा, डिस्ट्रिक्ट डालिएगा, ब्लॉक वगैरह जो भी पड़ता है यहाँ पे डाल सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है, बट हाँ स्टेट और डिस्ट्रिक्ट ज़रूरी है, उसी के हिसाब से अगर आप लोग सेलेक्ट करते हैं तो आपका आ जाएगा। मान लीजिए मैं उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करता हूँ और मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ प्रयागराज, बिकॉज मैं प्रयागराज से बिलोंग करता हूँ, तो प्रयागराज यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे ब्लॉक्स वगैरह भी आ गए, ठीक है। तो ब्लॉक में आप लोगों का जो भी हो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप लोगों का ग्राम पंचायत भी आ जाएगा, होगा तो आ जाएगा, ठीक है। और एड्रेस यहाँ पे आप लोग अपना पूरा डिटेल डालिएगा, खास करके जो भी आ, आपके आधार कार्ड में अटैच्ड है, जो गार्जियन है, जो घर का मुखिया है, वो यहाँ पे आप लोग डाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग बी पेरेंट डिटेल, यहाँ पे ऐड मोर सिबलिंग्स अगर आप लोग डिटेल डालना चाहते हैं, जैसे कि एक और बच्चा है तो वहाँ पे आप लोग यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके लिए भी आप लोग पेरेंटल डिटेल डाल सकते हैं, फादर्स नेम वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे भरनी पड़ेंगी। वैसे ही आप लोगों को डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, ग्राम पंचायत, ये सारा कुछ सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे अपना एड्रेस डाल दीजिएगा, ठीक है। एड्रेस केवल एक ही जरूरी है यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप नहीं भी डालते हैं तो भी चल जाएगा, लेकिन डाल देंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। यहाँ पे इंफॉर्मेशन डिटेल जो मैंने आप लोगों को दिखाई है वो रिलेशनशिप विद चाइल्ड दोबारा से आप लोगों को यहाँ पे भर देना है और सिंपली यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आप लोगों को एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगी, आप लोगों के नंबर पे ओटीपीज वगैरह आएंगी, उसको लेकर के आप लोग यहाँ पे आएंगे और देख सकते हैं कि आपके एप्लीकेशन की अभी क्या स्टेटस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, तो इसको आप लोग क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आपको सिंपली जो एप्लीकेशन आईडी मिली हुई है उसको यहाँ पे डाल करके कैप्चा यहाँ पे दिया हुआ है टेन प्लस फोर, इस खास करके बच्चे को बैठा करके इसको भराइएगा, उससे थोड़ा सा गणित भाग करवाइएगा तो टेन प्लस फोर फोर्टीन हो गया। यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा और सिंपली आपको आपका स्टेटस दिख जाएगा। और अगर आप लोगों को लगता है कि बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है या फिर आपको एप्लीकेशन नहीं भरना आ रहा है, तो वैसे तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो व्हाट्सएप नंबर पे जो कि आपको दिख रहा है, या फिर आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हो। लेकिन हाँ, अगर आप ऑफिशियली कांटेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कोई भी गाइडलाइन आपको चाहिए तो आपको यहाँ पे zero one one two three three eight five two eight nine पे कांटेक्ट करना होगा। ठीक है, ये ऑफिशियल नंबर है। बाकी अगर आप लोग मेल करना चाहते हो तो सिंपली आप लोग यहाँ पे मेल भी कर सकते हो, C W two section dash M W C D at G O V dot in. ठीक है, कोई टेक्निकल इशू आ रहा है, आप लोगों को ओ टी पी वगैरह नहीं आ रहे हैं, तो आप लोग इस नंबर पे कॉल करके इनको फ़ोन करके बता सकते हो। क्योंकि देखिए अभी साइट क्या है ना, बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है, बीस सात दो हज़ार इक्कीस से ये साइट लॉन्च हुई है और हम लोग जो व्यूअर्स हैं, टोटल विजिटर इसके हैं पंद्रह हज़ार आठ सौ अंठानवे। तो इतनी बड़ी जनसंख्या में काफ़ी कम लोगों ने इसको विजिट किया है। तो एक ड्यूटी आप लोगों को बनती है मेरे सब्सक्राइबर होने की वजह से, और अगर आप इस वीडियो को नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, तो भी आप लोगों के लिए ड्यूटी बनती है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड करो, जिससे कि कई आप हो सकता है कि आप जिसके साथ शेयर ना करो उसके लिए हेल्पफुल ना हो, लेकिन अगर वो शेयर करता है दूसरों तक तो उसके लिए हेल्पफुल हो सकता है। क्योंकि देखिए इस समय कोविड की वजह से हमने बहुत सारी दुविधाएं देखी हैं, बहुत सारी मुश्किलें देखी हैं। तो अगर आप लोगों के एक शेयर से किसी की मदद हो जाती है तो फिर क्या ही बात होगी। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप लोगों को इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड और भी बहुत सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। आप हमारे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, पहले आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे अगर आपको वीडियो समझ में आती हैं, अच्छी लगती हैं, तो उनको लाइक्स भी कीजिएगा। बाकी इस वीडियो को भी लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें। बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। कोई भी क्वेश्चन हो या फिर सुझाव हो या फिर किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हो तो नीचे आप लोग कॉमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।